It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
One. आज हम एक नई सॉफ्टवेयर की, एक नई चीज़ की, कंप्यूटर में एक नए टाइप की नई सीरीज़ स्टार्ट कर रहे हैं जो कि है H T M L. H T M L क्या होता है तो ज़्यादा हम थ्योरी में टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, सीधा प्रैक्टिकल पर आएंगे। HTML क्या होता है तो HTML होता है आपकी Hyper Text Markup Language. इस लैंग्वेज का यूज़ किया जाता है वेब पेजेस को बनाने के लिए। यही लैंग्वेज को अगर आप सीखेंगे तो इसमें आगे चल के और हम एडवांस सीखते जाएंगे तो फिर हम वेब पेज बनाने की कला हमें आ जाएगी। उसके लिए आपको क्या करना होगा तो HTML की सबसे अच्छी बात यह रहेगी कि इसके लिए आपको कोई अलग से सॉफ्टवेयर कुछ भी ऐसा डाउनलोड नहीं करना है, ऐसा कुछ भी अलग से आपको कोई एक नहीं लगेगा, ऐसा कोई फ्रेमवर्क नहीं लगेगा, कोई सॉफ्टवेयर नहीं लगेगा जो आपको कंप्यूटर में पहले से ना मिले। HTML की अच्छी बात रहेगी। तो इसके, इसको हम यहाँ पर चलाकर भी देखेंगे और इसकी टेस्टिंग भी देखेंगे कैसे की जाती है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको HTML चलाना है तो उसके लिए आपको एक सॉफ्टवेयर चाहिएगा। सॉफ्टवेयर जो भी प्रोग्रामिंग या स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज के लिए यूज़ किया जाता है उसको कहते हैं IDE। IDE means integrated development environment, मतलब ऐसा सॉफ्टवेयर जिसमें स्क्रिप्टिंग या प्रोग्रामिंग करी जाती है। तो HTML को चलाने के लिए वैसे तो मार्केट में बहुत सारे IDE उपलब्ध हैं, लेकिन अगर आपके, आपको कोई सा भी डाउनलोड नहीं करना है तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। आप जाएंगे अपने स्टार्ट मेन्यू में और आप ले लेंगे नोटपैड को। नोटपैड हम, हम सभी जानते हैं नोटपैड क्या होता है, तो हम यहाँ से नोटपैड को ले लेंगे। आ, सर्च कर लेते हैं नोटपैड। नोटपैड आपके पीसी में आपको पहले से ही मिलेगा, तो इसलिए आपको इतनी प्रॉब्लम वाली बात नहीं रहेगी। मैंने यहाँ पर नोटपैड प्लस प्लस भी रख रखा है जो स्पेशली स्क्रिप्टिंग पर्पस के लिए बनाया गया है। आप चाहे तो नॉर्मल नोटपैड में भी कर सकते हैं। मैं आपको नॉर्मल करके बताऊंगा पहले, ताकि यदि आपके पास एडवांस सॉफ्टवेयर नहीं है तो आप फिर भी उसके अलावा कैसे कर पाते हैं। तो सबसे पहले आप नोटपैड में जाएंगे। नोटपैड में आपके पास ऐसा इंटरफेस खुलेगा। इसमें आपको यदि HTML की प्रोग्रामिंग करना है तो वैसे तो नोटपैड केवल और केवल टेक्स्ट लिखने के काम में आता है, लेकिन अगर HTML की स्क्रिप्टिंग आप इसमें करना चाहते हैं तो उसके लिए फिर आपको यहाँ पर HTML के बारे में लिखना पड़ेगा। अब HTML लिखने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं तो HTML में आ, हम यूज़ करते हैं टैग। क्या बोलते हैं उसे? टैग। अब टैग क्या होता है तो टैग मतलब है कि वो चीज़ जो इन दोनों सिंबल्स के बीच में लिखी जाती है, greater than less than symbol के बीच में जो लिखी जाती है वो कहलाती है टैग। तो जो भी यहाँ पर लिखा जाएगा सभी टैग कहलाएगा। अगर आपको HTML करना है तो सबसे पहला टैग आपका लगेगा HTML का खुद का। इतना आपको ध्यान रखना है कि सबसे पहला टैग आपका HTML स्वयं रहेगा। ये टैग आप लगाएंगे और इतना भी ध्यान रखना है कि मैक्सिमम 90% टैग्स जो रहते हैं वो बंद भी होते हैं। बंद होने से क्या मतलब है कि उसको आप एक बार ऑन करेंगे, फिर उसे आप अपने प्रोग्राम में कहीं जाकर उसे बंद भी करेंगे। उससे क्या होगा, उससे उस टैग का वर्किंग एरिया डिसाइड होगा।
जो जो उसके शुरू करने के और बंद करने के बीच में लिखा जाएगा वो उस टैग का एक तरह से वर्किंग एरिया रहेगा, वही चीज़ उस टैग के अंतर्गत रन होगी। तो यदि आपने HTML खोला है तो आप सारी प्रोग्रामिंग इसमें करेंगे और फिर यहाँ पर HTML को बंद कर देंगे। अब बंद करना, बंद करने से क्या मतलब है, तो बंद करने में ऐसा कुछ एक्स्ट्रा नहीं लगेगा आपका, केवल और केवल एक स्लैश लगेगा। वो स्लैश आप लगा देंगे तो वही जो टैग आपने ऊपर खोला था वो स्लैश लगाने मात्र से बंद हो जाएगा। आपको इतना ध्यान रखना है केवल। अब जो भी आप लिखेंगे वो इन दोनों टैग्स के बीच में आएगा, तो ये HTML का टैग सबसे शुरू में खुलेगा और सबसे आखिरी में बंद होगा। अब अगर आपका कोई वेब पेज है अगर, तो वेब पेज में दो तीन भाग होते हैं। जैसे अभी मैं क्रोम में खोल के बता देता हूँ यहाँ पर। वेब पेज क्या होता है, तो वेब पेज में यहाँ पर जैसे आप सबसे पहले एक ऊपरी भाग देखते हैं, ये वाला, इसे कहा जाता है आपका हेड। जो सबसे ऊपरी भाग होता है उसे हम कहते हैं हेड। और जो भी यहाँ पर होता है, ये जो, जो भी अपने को वेब पेज दिखता है हमको, वो कहलाता है हमारा बॉडी का पार्ट। तो ये कहलाएगा हेड और ये कहलाएगा बॉडी। तो यदि आपको हेड में कुछ करना है तो आप अपनी प्रोग्रामिंग में जाकर सबसे पहले हेड का टैग खोलेंगे, मतलब आप अब आप हेड में एंटर हो चुके हैं। मैं इसे हाथों हाथ बंद कर देता हूं ताकि मुझे बंद करने का एक तरह से बाद में ध्यान न रखना पड़े। आप चाहें तो इन्हें बाद में भी बंद कर सकते हैं, मैं इसलिए प्रेफर करता हूं ताकि मुझे बाद में कंफ्यूजन ना हो कि कौन सा टैग कब बंद करना है। अब हेड के अंदर भी बहुत सारी चीज़ें आती हैं। तो यदि जो आपको ये दिख रहा है नीचे ऊपर लिखा हुआ न्यू टैब, ये न्यू टैब वाला जो एरिया है ये आपका कहलाता है टाइटल। तो इसके लिए आप एक नया टैग लगाएंगे टाइटल। यदि वहाँ चेंजेस करना है तो आपको टाइटल का टैग ज़रूरी है। टाइटल का टैग ही डिसाइड करता है कि वहाँ पर क्या लिखा हुआ आएगा, जहाँ न्यू टैब लिखा हुआ है। सपोज करिए टाइटल में मैंने लिख दिया दिस इज टाइटल, ये मैं टेस्टिंग पर्पज से लिख रहा हूँ तो इसे लिख दिया दिस इज टाइटल. अब आप एक चीज़ नोट करेंगे, ये सब तो मैंने लिख दिया है, लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे HTML पहले खुला, फिर हेड खुला, फिर टाइटल खुला। हमारा नॉर्मल नॉर्मल कॉन्सेप्ट क्या होता है कि जो हमने सबसे पहले खोला है वो बंद करेंगे, लेकिन यहाँ पर उल्टा होता है। यहाँ पर जो सबसे आखिरी में खुलेगा टैग वो सबसे पहले बंद होगा। इसका एग्जाम्पल हमेशा स्टूडेंट को मैं एक ही देता हूँ कि यदि आप किसी घर में गए हैं तो आप सबसे पहले मेन गेट से अंदर जाएंगे, फिर अगला गेट आएगा, फिर सेकंड गेट आएगा, फिर थर्ड गेट आएगा। ऐसे आप चार गेट पार होके लास्ट वाले रूम में गए। अब जब आप रूम से बाहर आएंगे तो आप कौन सा गेट पहले बंद करेंगे, जो सबसे आपने आखिरी में खोला था। तो यहाँ पर भी वही कॉन्सेप्ट लगेगा कि जब आप रूम से बाहर आएंगे तो सबसे पहले वो वाला गेट बंद होगा जो सबसे आखिरी में खोला गया था, सबसे आखिरी में टाइटल खोला गया था तो सबसे पहले टाइटल ही बंद होगा, फिर उसके बाद हेड बंद होगा और सबसे लास्ट में HTML। अब ऑब्वियस सी बात है कि अगर हम बॉडी में कुछ लिखना चाहते हैं तो हम हेड के बाद ही लिखेंगे, मतलब हेड बंद हो चुका है, हेड का एरिया था इतना, मैंने बोला था कि जहां से हम स्टार्ट करेंगे जहां उसको बंद करेंगे वो उसका एरिया रहेगा। तो हेड का एरिया इतना था। अब मुझे बॉडी में आना है तो मैं इसके नीचे बॉडी का टैग लगाऊंगा।
और जो भी लिखना है वो बॉडी में लिख देंगे। इसमें आप कुछ भी लिख सकते हैं। सपोज करें मैंने लिख दिया दिस इज बॉडी, आप, आप कुछ भी टेक्स्ट लिख सकते हैं। मैं टेस्टिंग के लिए यहाँ पर लिख रहा हूँ ये सब, ये कंपलसरी नहीं है। तो ये आपने लिखा this is title, this is body. अब एक और चीज़ का आपको स्पेशल ध्यान रखना है क्या, जब हम इसे सेव करेंगे तो सेव करते टाइम आपको अपना नाम तो देना है। सपोज करिए मैंने दे दिया टेस्टिंग, इस वेब पेज का नाम क्या दे दिया टेस्टिंग, और आप इसको अब डायरेक्ट सेव नहीं करेंगे, आपको एक चीज़ लगानी ही लगानी है, कंपलसरी है, वो होता है डॉट एच टी एम एल। मतलब आप अपनी फाइल का कुछ भी नाम दे देंगे, लेकिन उसके बाद dot H T M L compulsory है, वो आपको लगाना ही लगाना है। ठीक है, अब इसे हम देख लेते हैं, हम डॉक्यूमेंट में सेव कर रहे हैं इसे और testing dot H T M L के नाम से कर रहे हैं। अब इसे करेंगे सेव। ये जो मेरी फाइल है ये अब टेस्टिंग के नाम से सेव हो चुकी है। अब इसे डॉक्यूमेंट में जाकर खोलेंगे, यहाँ पर आपको मिलना चाहिए टेस्टिंग। ये रही टेस्टिंग। तो हम इस टेस्टिंग को यहाँ पर ओपन कर लेंगे। अगर आपके पास कोई ब्राउज़र नहीं है तो आप राइट क्लिक करके इसे ओपन विथ में जाकर दूसरे ब्राउज़र में खोल सकते हैं। ओपन विथ में जाएंगे, यहाँ पर इंटरनेट एक्सप्लोरर तो आपको मिलता ही है, इसलिए मैंने बोला था कुछ भी एक्स्ट्रा डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है, नोटपैड और इंटरनेट एक्सप्लोरर से ही आपका काम हो जाएगा। मेरे पास गूगल क्रोम है तो मैं उसे प्रेफर कर रहा हूँ। आप गूगल क्रोम में खोल लेंगे तो आप देखेंगे टाइटल में लिखा हुआ आ रहा है दिस इज टाइटल और बॉडी में लिखा हुआ आ रहा है दिस इज बॉडी. ये था हमारा HTML का Introduction, कैसे ये स्टार्ट होता है। इसके और भी IDE आते हैं, आप चाहें तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने आपको बता दिया है कि कैसे नॉर्मल नोटपैड में भी आप काम कर सकते हैं। अब जो भी चेंजेस करना है, सपोज करिए मैंने यहाँ लिखा this is body and it's changed. अब इसे हम सेव करेंगे, इस बार वही सेव ऑप्शन पे क्लिक करेंगे या कंट्रोल एस प्रेस करेंगे और आपको अपने गूगल क्रोम के खुले हुए वेब पेज को केवल और केवल रिफ्रेश करना होगा। आप देखेंगे जो भी हमने चेंजेस करे थे वो यहाँ पर एप्लीकेबल हो चुके हैं। ये हो गया आपका Introduction कि HTML कैसे काम करता है और उसमें हम क्या-क्या काम कर सकते हैं। लेकिन अभी इसमें अलग-अलग वेरिएशन आएंगे, बहुत डीप में भी हम जाएंगे, तो इसीलिए आपको एक ओवरव्यू देना चाहिए था कि इसमें ये, ये रहेगा। तो ये ओवरव्यू आपको मिल चुका है कि कैसे नोटपैड में काम करता है। नेक्स्ट टाइम पर हम दूसरे IDE में भी इसे चला कर देखेंगे। तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा। नेक्स्ट लेक्चर में हम और भी इसको एडवांस में पढ़ेंगे। तो इस लेक्चर में इतना ही है। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए thank you and good bye.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for forever.